सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Diffusion के बारे में। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियो में हम इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे और इसके बारे में कुछ बेसिक सी जानकारी लेंगे। उसके बाद हम लोग इससे रिलेटेड कुछ अंडरस्टैंडिंग्स को देखेंगे कि मतलब कैसे हम लोग इसे समझ सकते हैं अपने लैंग्वेज में। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि ये कैसे अकर करता है, मतलब कैसे होता है। उसके बाद हम लोग इसके बारे में कुछ और सी चीज़ें जानेंगे। उसके बाद हम लोग इसकी पूरी समरी देखेंगे कि आज की इस वीडियो में हमने क्या किया। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं क्योंकि आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। स्टार्ट करते हैं Diffusion से। देखिए, मूवमेंट थ्रू प्लाज्मा मेम्ब्रेन, यानी कि जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है वो freely sorry selectively permeable membrane होती है, ठीक। वो सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन होती है, वो सिर्फ कुछ ही लोगों को एंट्री देती है। तो जब मूवमेंट थ्रू प्लाज्मा मेम्ब्रेन, यानी जब प्लाज्मा मेम्ब्रेन में से मूवमेंट होती है किसी भी पार्ट सॉरी मॉलिक्यूल्स की, जैसे कि मान लीजिए सी ओ टू और ओ टू और एच टू ओ, इन सभी की यदि मूवमेंट हो रही है तो वो Diffusion के जरिए होती है। नहीं समझ आया? मतलब कि यदि हम लोग मूवमेंट की बात करते हैं तो Cell के अंदर जो मूवमेंट है, रुकिए मैं अभी diagram से आप लोग समझाता हूँ। देखिए, मान लीजिए ये कोई एक Cell है, ठीक। अब ये है उसका न्यूक्लियस, अब उसके बाद ये है उसका सॉरी ये है इसका प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये लाइन, ये लाइन क्या है, इसका प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ठीक। अब यहाँ से मान लीजिए बाहर के एटमॉस्फेयर में, या फिर आप कह सकते हैं कि जो बाहर का पूरा इन्वायरमेंट है इसके सराउंडिंग का, यहाँ आप मान लीजिए कोई वाटर भरा हुआ है, ठीक। अब Diffusion तब होता है जब आउटर या फिर इनर का जो कंसंट्रेशन है वो सेम ना हो। मतलब कि यदि इधर मान लीजिए कि ये कोई मीडियम है, ठीक, अब इधर यदि वाटर हो और इधर यदि वाटर ना हो तो तब जाके Diffusion होगा, ठीक। मतलब कि तब ये पूरा एक दर एक दूसरे को कवर करेंगे। जैसा कि हम लोग केमिस्ट्री में देखते आए हैं या फिर हमने केमिस्ट्री में पढ़ा भी है कि Diffusion जो होता है उसी प्रकार का Diffusion यहाँ पे भी होता है। जैसे केमिस्ट्री में Diffusion गैसेस का गैसेस में, जैसे हमारी मम्मी अगर खाना पका रही होती हैं तो हमारे हमारे पास तक सुगंध आती है उसकी, तो Diffusion से आती है। उसी प्रकार से यदि यहाँ पे वाटर का कंसंट्रेशन ज़्यादा है, यानी कि काफ़ी लार्ज अमाउंट में वाटर प्रेजेंट है और Cell के अंदर और Cell के अंदर यदि वाटर नहीं प्रेजेंट है या फिर बहुत कम प्रेजेंट है, तब वाटर Diffusion करके इसमें आएंगे। तब तक आएंगे जब तक दोनों का कंसंट्रेशन सेम ना हो जाए। तो इसीलिए जो मूवमेंट होता है इसका, उसी को हम लोग कहते हैं Diffusion. क्लियर? तो Diffusion समझ में आया? मुझे उम्मीद है आप लोगों को Diffusion समझ में आ गया होगा।
तो मुझे उम्मीद अब तक आप लोग स-, आ, समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे हाई टू लो, देखिए हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन। मान लीजिए ये कोई इन्वायरमेंट है, जैसा कि मैंने अभी बताया ये कोई इन्वायरमेंट टू है, इसमें कंसंट्रेशन लो है, इसमें कंसंट्रेशन हाई है, तो इसमें से इसमें जाएगा, ये नहीं कि लो से हाई में जाएगा। अब भाई जाहिर सी बात है, इसी यदि हमें समझना है तो हमें पानी की मदद से ही हम इसे और अच्छे समझ सकते हैं। ठीक, तो चलिए हम लोग पानी का एक एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए मान लीजिए ये कोई एक तालाब है और ये कोई एक नदी है। ठीक, अब ये इसकी मान लीजिए बगल से जा रही है। अब यदि इस नदी में ज़्यादा पानी है, इस तालाब में कम पानी है और इसके बीच में यदि गैप हो गया तो पानी कहाँ से कहाँ जाएगा? क्या पानी तालाब में से नदी में जाएगा या नदी में से तालाब में जाएगा? पानी नदी में से तालाब में जाएगा। इसी तरह से सेम चीज़ वहाँ पे क-, किसके साथ होती है? Cell के साथ भी होती है। वहाँ पे भी जो हायर कंसंट्रेशन होता है वहाँ से वाटर लोअर कंसंट्रेशन में जाता है। अकर इन एनी मीडियम, इसका मतलब क्या हुआ? ये किसी भी मीडियम में हो सकता है। क्या? Diffusion. अब जैसे कि यदि हम लोग बात करते हैं Diffusion की, तो किसी भी मीडियम में हो सकता है। क्या हो सकता है? Diffusion. क्यों? तो क्या डिफ्यू-, आ, क्या मतलब कि जो कोई ऐसी भी चीज़ होती है जो किसी भी मीडियम में नहीं, सिर्फ एक स्पेसिफिक मीडियम में है? हाँ होती है, उसे कहते हैं osmosis. उसके बारे में हम लोग अगली वीडियो में देखेंगे। तो बात कर लेते हैं। देखिए जैसे कि मैं आप लोग को एग्जांपल देता हूँ, मान लीजिए कोई Cell है, अब आसपास में O2 बहुत ज़्यादा है, यानी ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा है, तो क्या ऑक्सीजन, यहाँ पे ऑक्सीजन बहुत कम है, ऑक्सीजन अब यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे ऑक्सीजन आएगा कि नहीं? क्यों आएगा? क्योंकि हाई टू लो जाएगा। कब तक जाएगा? जब तक कि दोनों की कॉन्सेंट्रेशन सेम ना हो जाए। जैसे ही दोनों का कॉन्सेंट्रेशन सेम हो जाएगा तब ये नहीं जाएगा। उसी तरह से मान लीजिए हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं लिक्विड का, जैसे कि मान लीजिए कोई Cell है, अब लिक्विड का तो वैसे हम लोग ले ही चुके हैं, फिर भी मैं एक बार और बता देता हूँ। देखिए ये लिक्विड है, मान लीजिए वाटर, अब वाटर हायर से लोअर में जाएगा कि नहीं जाएगा? बिल्कुल जाएगा। उसी तरह से यदि यहाँ पे गैस हुआ, वाटर हुआ, तो मतलब कि किसी भी मीडियम में ये हो सकता है। क्लियर? तो इसीलिए कहा गया है कि अकर इन एनी मीडियम मतलब कि किसी भी टाइप के मीडियम में हो सकता है, जबकि जो osmosis होता है वो सिर्फ फ्लूइड में ही होता है, उसके बारे में हम लोग बाद में देखेंगे। फ्लूइड नहीं, लिक्विड में ही होता है। ठीक, तो चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और साथ ही में हम जब आप लोगों को इतना डीप एक्सप्लेनेशन समझा रहे हैं तो आप भी हमारे लिए इतना कर ही सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। देखिए ये होता है स्पॉन्टेनियस मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल। कभी-कभी हमारे एग्जाम्स में ये वर्ड आ जाता है तो हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, और जनरली Diffusion के टर्म में ये वर्ड आता ही है। स्पॉन्टेनियस का मतलब क्या हुआ?
इसका मतलब होता है कि बिना किसी रुकावट के, मतलब कि बिना किसी के रेजिस्टेंस के या फिर बैरियर के ये मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल होता है, ठीक। लेकिन अगर हम अगर हम लोग बात करते हैं osmosis की, तो उसमें सिर्फ लिक्विड का ही होता है। उसके बारे में हम लोग कल पढ़ेंगे और फिर अगले दिन हम लोग इन दोनों के बीच में डिफरेंस के बारे में बात करेंगे या फिर वर्सेस के बारे में बात करेंगे, ठीक। तो ये देखिए example, amoeba takes O2 and use it in respiration, produce CO2 and further expelled by the body by diffusion. चलिए अब हम लोग इसे समझते हैं, करके देखते हैं। देखिए ये मान लीजिए कोई अमीबा है, वैसे भी इसका बॉडी शेप इरेगुलर तो होता ही है, ठीक। अब ये अमीबा है, इधर वाटर का कंसेंट्रेशन है, क्योंकि ये कहाँ पाया जाता है, तालाब के इलाके के आसपास ना, मतलब तालाब उलाब के जहाँ वाटर रहता है, ठीक। अब इतना जल्दी जल्दी में देखिए, अब ये वाटर है, अब वाटर इसमें आया, कैसे आया, Diffusion से आया। क्यों आया, क्योंकि भाई इसे ज़रूरत थी यार, मतलब जिंदा रहने के लिए। अब इसके अंदर प्रोसीजर क्या हुआ, इसका यूज हुआ रेस्पिरेशन में, इसका यूज इन्होंने कर लिया रेस्पिरेशन में। उसके बाद CO2 बचा वेस्ट प्रोडक्ट, क्या बचा वेस्ट प्रोडक्ट, CO2। अब ये CO2 इसके किसी काम का है नहीं है, तो इसे क्या करेगा, ये बाहर कर देगा। कैसे बाहर करेगा, Diffusion के मेथड के द्वारा। मतलब कि बाहर था H2O, उसे इन्होंने लिया, उसमें से O2 निकाला, ठीक, और इसका मतलब जितना भी यूज था इन्होंने रेस्पिरेशन में यूज किया, CO2 बचा, फिर उसे इन्होंने वेस्ट प्रोडक्ट के तौर पे बाहर निकाल दिया। क्लियर? तो बहुत ही आसान सा है। तो यही था Diffusion, मतलब इतना आसान सा टॉपिक पर कई बार लोगों को कंफ्यूज भी होते हैं, और Diffusion और osmosis में खास करके। तो अगला वीडियो जरूर देखिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो थैंक यू, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में। सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि अब हम आप लोगों की इतनी मदद कर रहे हैं तो आप भी एक मदद कर ही सकते हैं। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ख्याल रखिएगा और रिवीजन जरूर कीजिएगा वरना आप भूल जाएंगे।